नमस्ते, मैं सुरीता सेंगाडा, सायक आचारी संस्कृत आज हम महाकवी भार्वी द्वारा रचीत किरारतार जुन्यम महाकावी के प्रथम सर्ग के प्रथम अध्याय का हम अध्यान करेंगे जैसा कि पूर्व की वीडियो में हम किरातार जुने महाकाविय का जो सामानी परीचे हैं कि ये कथा कहां से दी गई है और इस कथा में कहां पे किस प्रकार से महाकवी भारवी ने परिवर्तन किया है इस विशे में हम अध्यन कर चुके हैं अब इससे आगे बढ़ते हुए हम प्रथम सर्ग के प्रथम अध्याय को हम देखेंगे जैसा कि प्रसंग हमें पता ही है कि राजा युदिष्ठीर कौर्वों से दियूद क्रेडा में पराजित हो गया है तथा ध्वेत वन में निवास कर रहे हैं ध्वेत वन में निवास करते हुए राजा युदिष्ठीर ने एक वनेचर को एक वनवासी को दुर्योधन की संपून जानकारी के लिए आप सुचनाय प्राप्त करने के लिए गुप्त्चर के रूप में भेजा है वही जो वनवासिक गुप्तचर हैं वह संपुन सुचनाय प्राप्त करके पुनहा द्वेत्वन में युदिष्ठिर के समक्ष उपस्थीत होता है वहीं से इस कथा का प्रारम हम यहां कर रहे हैं महा कभी भारवी लिखते हैं अब जब गुप्तचर अपनी संपुन सुचनाय लेकर के जब युदिष्ठिर के समक्ष उपस्थीत हो रहा है तो कृत प्रणामस्य सर्व प्रथम गुप्तचर विनमरता का परिचे देते हुए राजा युदिष्ठिर को प्रणाम करता है जीताम सपतनेन महीम मही भूजे कि महीम जिसके राज्य को सपतनेन जीताम सपतना कार्थ होता है शत्रू शत्रों ने जीत लिया है मही भूजे ऐसे मही भूज को ऐसे राजा युदिष्ठिर को कृत प्रणामस्य वह प्रणाम करके निवेधिश्यतह निवेदन करता है अपनी संपुन जो सुचनाएं वह प्राप्त करके आया है उस बारे में वह उनसे निवेदन करता है फिर आगे कहा रहे है न विब्य थे तस्य मनों नहीं प्रियम प्रवक्तुम इच्छन्ती मिरिशाही तेशिना कि तस्य मन उसका मन उस गुप्त चरका जो मन है न विब्य थे वह व्यथीत नहीं होता है कि वह जो सुचनाएं लाया है वह जो बी दुरियोधन की जो भी सुचनाएं हैं वह शायद युदिष्ठिर के प्रतिकुल हैं वह दिनों-दिन प्रगती किये जा रहा है उसका राज्यस्थीर हो चुका है उसके शत्रु समाप्त हो गए हैं उसके अतिधिक राजा मित्र बन चुके हैं, उसका कोश सुद्रण हैं, उसकी सेना भी सशक्त हैं, तो इन सारी सुचनाओं को देते हुए तस्य मनोन विव्यत हैं, उस गुप्तचर का मन उससे व्यथित नहीं होता है, वो भईवीत नहीं होता है, अब क्यों नहीं होता है? कि हितेशी हैं, हमारा जो हिच चाहते हैं, वह मृष्या व्यर्थ में ही मात्र हमें प्रसण करने के लिए ही प्रियम प्रवक्तुम न इच चाहते हैं, केवल प्रिय वचन बोलना नहीं चाहती। कि यहाँ एक गुप्तचर की विशेष्टा बतारें कि वो हितेशी है वह राजा युदिष्ठीर का हित चाहता है और केवल प्रियम उनको प्रसन्न करने के लिए ही म्रीशा प्रवक्तुम्न इच्छन्ती वह जूट नहीं बोलना चाहता असत्य नहीं बोलना चाहता वह चाहता है कि मैं जो भी सुचना लाया हूँ चाहे वह राजा युदिष्ठी को प्रिय हो अत्वा अप्रिय हो मैं उनको ये सुचना प्रदान करूँ क्यों प्रदान करूँ हितेशिना क्योंकि मैं उनका हित चाहता हूँ तो इस प्रकार से यहाँ पर गुप्त चर की विशिष्टाएं भी यहाँ पर प्रकट हो रही है कि कृत प्रणाम उसने सर्व प्रथम राजा युदिश्टी को प्रणाम किया वह विनम्र है वह एक सामानी सिष्टाजार का पालन कर रहा है नव विव्यत है तस्यमनह वह बीत नहीं होता है और मृषा वह व्यर्थ में ही जूठी प्रियवाते कहना नहीं जाता है क्यों नहीं कहना जा रहा है हितेशिना क्योंकि वह राजा युदिश्टीर का हितेशी है तो इस प्रकार यहाँ पर हम देखते हैं कि अर्धानतर निया सलंकार भी है एक विशेश बात है कि हितेशी नहां जो हितेशी व्यक्ति हैं मृषा प्रियम प्रवक्तुम न इच्छती वह व्यर्थ में प्रियवचन कहना नहीं जाते हैं वह हमेशा हितकारी वचन कहते हैं बले ही वह वचन कटू हों तो इस विशेश कथन का एक सामानी कथन से न विभ्यते तस्यम कि उसका मन व्यथीत नहीं हुआ, उसका मन भैवीत नहीं हुआ, इस एक सामानी कथन के द्वारा समर्थन कर रहे हैं, अतो यहां पे अर्थांतन्यास अलंकार हैं, अब हम इससे आगे बढ़ेंगे, फिर उस कथा को आगे बढ़ाते हुए, कहरें कि जो गुप्त चर हैं, वहां कहे रहा हैं कि क्रियासो युप्ते निरिपचार चक्षुश हुआ, कि क्रियाओं में जिनको नियुप्त किया गया हैं ऐसे अनुजीवी भी ही, अनुजीवी सेवकों के द्वारा नुरिप चार चक्षुशो प्रभवः जो चार चक्षुश चार यानि गुप्तचर जो गुप्तचर रुपी चक्षु नेत्र वाले जो नुरिप हैं जो राजा हैं न वंचन्या उन्हें कभी ठगा नहीं जाना चाहिए कि विशेष्टा बता रहें कि जो भी अनुजीवी हैं सेवक हैं जिनको राजा ने किसी कारियों में किसी कारियों में नियुक्त किया हैं तो उन सेवकों का यह कर्दव्य हैं कि प्रभवोन वंचन्या कि अपने स्वामी को अपने राजा को कभी भी ठगे नहीं उन्सके साथ कभी छलकपट न करें अब क्यों नहीं करें यहां कारण बताया गया है निरिप चार चक्षूस हो कि जो राजा होते हैं चार चक्षूस वह गुप्त चर रुपी नेत्रों वाले होते हैं कि वह अपने संपूर्ण राजी का निरिक्षन स्वेयम करने में समर्थ नहीं हैं Dopod01 अपने राज्जी से पाहर अन्य शक्त्री या मित्र राज्यों की जो भी सुच्चना हैं वह गुप्ट्चर के माद्यम से ही प्राप्त करते हैं और उन्हीं सुच्चनाओं के आधार पे वह अपनी कारी योजनाओं का निधारन करते हैं तो सेवकों का यह कर्तव्य हैं जो कि राजा संपून पुरी तरह से गुप्तचरों पर आश्री अगर घुपतचर उन्हें सही सुचना नहीं देंगा, तो हो सकता है कि राजा अपनी कारी योज़ना में सफल ना हो। तो यहाँ पे जो गुप्तचर है वह कह रहा है कि क्रियासु युक्ते इंद्री पचार चक्षुसर कि गुप्तचर रुपी चक्षुवाले जो राजा हैं उनको क्रियासु युक्ते जिन कारियों में जिनको नियुक्त किया गया है ऐसे अनुजीवी उनके जो सेवक हैं न व निवेधन कर रहा है, वह निचर हैं, वो युदिष्ठीर से निवेधन कर रहा है, कि अतह साधू असाधूवा कि मैं जो कुछ भी कहूं, जो कुछ भी आपको सुचनाई दे रहा हूं, साधू, आपको अच्छी लगे, प्रिय लगे, असाधूवा चाहे आपको वह अप्रिय लगे बुरी लगे क्षंतुम अरहसी में क्षमा के योग्य क्योंकि वो जानता है कि मैं जो भी सुचनाय लाया हूँ वह युदिश्ठीर के प्रतिकुल है उन्हें बुरा लगेगा उन्हें कटू वच्चन लगेंगे इसलिए वो पहले ही क्षमा प्रात्ना कर देता है कि असादु सादुआ आपको चाहे प्रिय लगे चाहे अप्रिय लगे क्षंतुम अरहसी में शमा के योग्य हूँ क्योंकि मेरा करतवी क्या है कि न वंचनिया प्रभवह कि मैं अपने स्वामी से छलकपट न करू फिर आगे वो अपनी बात का समर्थन कर रहा है कि हीतम जो हितकारी भी हो मनोहारी जो हमारे मन को अच्छे भी लगें वचह ऐसी वानी दुलभ़म बहुती दुलभ है अधिकांश जो हितकारी बाते होती हो हमें हमेशा कटू लगती है तो वह अपनी बात का समर्थन कर रहा है कि मैं जो कुछ भी कहूंगा वह आपको अप्रिय लग सकती है किन्तु वह आपके लिए हितकारी है और ये मेरा कर्तव यह है कि मैं अपने स्वामी के साथ छलकपट न करू और इसलिए मैं जो कुछ भी कहूंगा असादू सादूगा चाहे आपको अच्छी लगे प्रिय लगे चाहे अप्रिय लगे क्षंतु मरहसी में शमा के योग्य हों आप मुझ पे क्रोध न करें यहां पर गुप्तचर का निवेदन विनम्र स्वभाव भी यहां पर प्रकट हो रहा है कि और वो कहें भी रहा है वो घ्यानी भी है कि जो हितकारी वच्चन है वो मनुहर भी हो यह आवशक नहीं है और इसे वच्चन बहुती दूरलब होते हैं इस प्रकार वो निवेदन करने से पूर्व ही राजा युदिष्टिर से शमायाचना कर लेता है कि मैं जो कुछ भी कहूंगा वह मेरा कर्तव भी है मैं अपने कर्तव भी का पालन कर रहा हूं यहाँ भी अर्थान्तन्यास अलंकार ही है यहां पर कहाएं कि हित्म मनोहारी च दूरलब हम वच्चह यह इक विशेश कतथने कि हित्कारी भी हो और मनोहारी भी हो ऐसे वच्चन बहुती दूरलब होते हैं फिर उसका आगे वो कह रहे हैं कि असाधु साधुआ कि चाहे आपको प्रिय लगें चाहे आपको अप्रिय लगें क्षंतु मरहसी आप मुझे शमा करें इस प्रकार वनेचन यहां पे ख्षमाय आचना कर रहा हैं अब इससे आगे हम देखेंगे सकीम सखा साधुन शास्ती योधिपम हितान यह समश्रणूते सकीम प्रभुभु सदान कूलेशु ही कुर्वतम रती दिरिपेश्यु मात्येश्यु चसर्व संपदः फिर आगे वनेचन अपनी बात रख रहा है वो कह रहा है सकीम सखा सकीम सखा वह केसा मित्र है योधिपम साधुन शास्ती जो अपने अधिप अपने राजा को साधु उचित उपदेश नहीं देता है उचित सलाह नहीं देता है सकीम सखा वह केसा सखा है यानि उसका सखा होना वियर्थ है हितान यह सम्शनुते सकीम प्रभू और सकीम प्रभू वह कैसा स्वामी है वह कैसा राजा है यह जो हितान सम्शनुते जो हितकारी बातों को सुनता नहीं है यहाँ पे सका अर्था सेवक और प्रभू राजा दोनों की विशे में कहा गया है कि सका का कर्तव यह है कि वह अपने राजा को हमेशा अच्छा हितकारी उपदेश दे अच्छी उची सलाह दे होने और प्रभु शाशक के लिए कहा गया है हितान सम्षन दे कि वह सेवकों के द्वारा मंत्रियों के द्वारा जो उचित सलाह दे जारी हैं वह उस सलाह को सुने और समझे अब वो कारण बता रहा है कि सखा यदि उचित सलाह देगा और जो शाशक के उस सलाह को हितकारी बात को सुनेगा तो क्या होगा उसका परिणाम क्या है नरीपेशो अमातेशो सदा अनुकूलेशो कि जब किसी राज्य में नरीप राजा और अमात्य उसके मंत्री सदा अनुकूल जब अनुकूल हैं मंत्री उचीत सलाह दे रहें और नरीप राजा उचीत सलाह को सुन रहा हैं समझ रहा हैं जब दोनों एक दुसे के प्रती अनुकुल वेभार कर रहे हैं सर्व संपदह रतीम कुर्वते तो उनके राज्य में सर्व संपद सभी प्रकार की संपत्या रतीम कुर्वते प्रेम प कर्तव यहें अधिपम साधु शास्ती राजा को चिस सलाख दे और प्रभु राजा का कर्तव यहें हितान सम्षणुते वह हितकारी बातों को सुने यदि वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनका राज्य नश्ट हो सकता है द्रिपेशो अमातेशो यदि राजा और अमात्य सदा अनुकूलेशो एक दुसरे के अनुकूल हैं एक दुसरे से विचारवी मर्श कर रहें एक दुसरे के हितकारी बातों को सलाह को सुन रहे हैं मान रहे हैं सर्व संपदह रतिम कुर्वते तो सारी संपत्यां उस राज्य म प्रेम पूर्वकनिवास करती हैं तो इस प्रकार यहां पर जो वनेचर हैं राजा युदिश्टीर के समक्ष उपस्तित हुआ हैं उन्हें सुचनाएं देने से पूर्व वह उन्हें नमशकार कर रहा हैं और भईभीद भी नहीं हो रहा हैं साथ में एक शमायाचना भी कर रह उनसे प्रवंचना न करें और जब इस प्रकार से सेवक और मंत्री राजा ये सब एक दुस्य के प्रति अनुकूल होते हैं तो उनका राज्य उत्रोतर प्रगति को प्राप्त करता है तो आज इस वीडियो में यहीं तक धन्यवाद